दोस्तों, अगर आप भी YouTube पे डेली दो घंटा मेहनत करके 40 से पचास हज़ार रुपये कमाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। इस वीडियो में मैं आपको YouTube पे अर्निंग करने के लिए एक ऐसा चैनल आइडिया बताने वाला हूँ जिससे आप दो घंटा मेहनत करके डेली का हर महीने आराम से चालीस से पचास हज़ार रुपये कमा सकते हैं। इसके लिए आपके अंदर कोई स्किल का होना ज़रूरी नहीं है। अगर आप वीडियो एडिटिंग नहीं जानते तो भी आप इस टाइप के वीडियो को बना सकते हैं। अभी तक दोस्तों मेरे चैनल पर जितने भी वीडियो अपलोड है उन सारे वीडियो में से ये सबसे आसान वीडियो है। इस वीडियो को आप बहुत ही आसानी से अपने मोबाइल से बना सकते हैं और हंड्रेड परसेंट इसको मोनेटाइज भी कर सकते हैं। जिस टाइप के वीडियो को बनाने का तरीका मैं आपको इस वीडियो में सिखाने वाला हूं, पहले मैं आपको उस वीडियो का डेमो दिखा देता हूं कि किस टाइप का आपको वीडियो बनाना है, कैसा आपका चैनल रहेगा और कितना ज़्यादा अर्निंग कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं YouTube का मैंने एक चैनल ओपन किया है जिसका नाम है मिस्टर एक्स हॉरर। आप यहाँ पे देख सकते हैं सिर्फ 146 वीडियो अपलोड करके इसने 89 के सब्सक्राइबर गेन कर लिया है। अब यहाँ पे मैं इसके वीडियो को आपको दिखा देता हूँ कि किस टाइप का वीडियो ये बनाता है और कितना ज़्यादा व्यूज आता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं वीडियो वाले सेक्शन में हम आ चुके हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक दिन पहले इसने वीडियो डाला है, पंद्रह हज़ार व्यूज इस पर आ चुका है। और उसके बाद यहाँ पे तीन दिन पहले एक वीडियो इसने डाला है जिसपे तेईस हज़ार व्यूज आ चुका है। उसके बाद आप यहाँ पे तीसरा वाला वीडियो भी देख सकते हैं, छः दिन पहले इसने डाला है जिसपे थर्टी थ्री के व्यूज है। ये सारे रिसेंट वीडियो है। अब मैं इसके पॉपुलर वीडियो को मैं आपको दिखा देता हूँ कि पॉपुलर वीडियो पर कितना व्यूज आता है। तो हमने पॉपुलर वाला सेक्शन ओपन कर लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं दो महीना पहले इसने अपलोड किया है, वन मिलियन से ज़्यादा इसका व्यूज है। और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं चार महीना पहले डाला है, चार लाख से ज़्यादा व्यूज है। अब यहाँ पे मैं प्ले करके आपको दिखा देता हूँ कि किस टाइप का ये वीडियो बनाता है। तो इस वीडियो को हम प्ले कर लेते हैं।
नमस्कार मेरी प्यारी लॉयल फैमिली, मैं हूं मिस्टर एक्स और आज के पॉडकास्ट में आपके लिए ट्रक
इस वीडियो को ध्यान से देखो, आप यहाँ पे जो वीडियो चल रहा है उसको ध्यान से देखो।
जाओ, ये क्या कर रही हो? मेरे घर में सब शाकाहारी हैं, वो ये सब नहीं खाते, हटाओ। उसने खाने पीने की उसकी खुराक बढ़ा दी क्योंकि उसे उसकी बहन की फिक्र खाता, इसलिए अब से ये भी नहीं खाएगी।
तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि पूरा वीडियो चल रहा है, लेकिन यहाँ पे कोई एनिमेशन नहीं है, सिर्फ एक फोटो है जो कि थोड़ा सा हिल रहा है।
ये बोलकर उन्होंने मांस का बर्तन।
ये वीडियो पूरा एक घंटे से ज़्यादा का वीडियो है, लेकिन इस पर सिर्फ एक ही पोस्टर चल रहा है जो थोड़ा थोड़ा हिल रहा है। मतलब कि इस वीडियो में कुछ भी एडिटिंग नहीं हुआ है, फिर भी वन मिलियन से ज़्यादा इस पर व्यूज है। अब इसका दोस्तों मैं आपको अर्निंग दिखा देता हूँ कि कितना ज़्यादा अर्निंग करता है। तो यहाँ से इस चैनल का लिंक हम कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद आ जाएंगे सोशल ब्लेड में। सोशल मीडिया में आने के बाद हमने इसके चैनल की लिंक को पेस्ट कर दिया। अब यहाँ पे इसका व्यूज आप देख सकते हैं one point three one six million views है, मतलब कि एक मिलियन से ज़्यादा इसका व्यूज है तीस दिन के अंदर। और यहाँ पे अर्निंग भी आप देख सकते हैं तीन सौ उनतीस डॉलर से लेकर पाँच हज़ार या साढ़े पाँच हज़ार डॉलर तक ये मंथली कमा लेता है, बिना कोई एडिटिंग किए, बिना कोई एनिमेशन किए। तो दोस्तों अगर आप भी इस टाइप के वीडियो को बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को ध्यान से देखें। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप इस टाइप के वीडियो को बना सकते हैं। ये जो चैनल आपने देखा या फिर जो ये वीडियो आपने देखा, इसमें जो खास बात है वो है स्टोरी। जितना ज़्यादा अच्छा स्टोरी आपका होगा उतना ही ज़्यादा आपका वीडियो वायरल होगा। अब दोस्तों सवाल ये उठता है कि अच्छी स्टोरी कहाँ से लें। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप अपने चैट जीपीटी से बहुत ही अच्छी स्टोरी जनरेट करा सकते हैं बिल्कुल फ्री में, और कॉपीराइट फ्री स्टोरी आपको मिल जाएगी। तो चैट जीपीटी से एक अच्छी स्टोरी कैसे आपको टाइप करानी है वो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, आपको वीडियो को ध्यान से देखना है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे चैट जीपीटी को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको एक प्रॉम्प्ट डाल देना है।
जिससे एक अच्छी स्टोरी आपको मिल सके। तो यहाँ पे मैं एक प्रॉम्प्ट टाइप कर देता हूँ जिससे हम अच्छी स्टोरी जनरेट कर सकें। अगर आपको और भी ज़्यादा प्रॉम्प्ट चाहिए तो आप मेरे Telegram चैनल पर चले जाएं, वहाँ पे आपको बहुत सारे प्रॉम्प्ट मिल जाएंगे जिससे आप एक अच्छी स्टोरी जनरेट कर पाएंगे। प्रॉम्प्ट को टाइप करने के बाद आपको यहाँ पे एरो पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको चैट जीपीटी एक अच्छी सी स्टोरी टाइप करके दे देगा। आप इसको अच्छे से रीड कर लें। अगर आपको ये स्टोरी नहीं समझ में आती तो आप फिर से जनरेट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको कोई लिमिट नहीं मिलता है, आप कितना भी स्टोरी यहाँ पे जनरेट करा सकते हैं बिना किसी क्रेडिट के, बिना किसी सब्सक्रिप्शन के। अब यहाँ पे दोस्तों हमारे पास एक अच्छी सी स्टोरी आ चुकी है, इसको हम रीड करके आपको दिखा देते हैं कि हमारा स्टोरी कैसा है। वह एक ठंडी अंधेरी रात थी, गांव के चारों ओर जंगल का विस्तार था, जहां हर किसी ने अनजानी आवाज़ों और अदृश्य प्राणियों की कहानी सुनी थी। ऐसा माना जाता है कि उस जंगल में भूत प्रेतों का बसेरा है, परंतु बहुत समय से किसी ने कोई घटना ना सुनी थी, इसलिए लोग उन कहानियों को अब अफवाह मानते थे। अविनाश एक युवा पत्रकार था जो गांव की पुरानी परंपराओं और लोक कथाओं पर लेख लिखने के लिए वहां आया था। गांव के बुजुर्गों ने उसे जंगल के अंदर ना जाने की सलाह दी थी। तो यार आप यहाँ पे देख सकते हैं कितना अच्छा स्टोरी आपको यहाँ पे जनरेट करके दे दिया है बिल्कुल फ्री में। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे जो वर्ड डाला था, मैंने एक हज़ार वर्ड डाला था, तो इसलिए आपको यहाँ पे एक लंबी कहानी मिल चुकी है। अब इस कहानी को कॉपी करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे प्रेस करके रखना और इसके बाद यहाँ पे कॉपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद हम यहाँ से बैक आ जाएंगे और अपने मोबाइल के नोट्स को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे प्लस वाले निशान पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद जो अभी हमने कॉपी किया था, जो स्टोरी हमने कॉपी किया था, उसको यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे। और पेस्ट करने के बाद हम यहाँ से फिर से चैट जीपीटी पे आ जाएंगे। अब यहाँ पे हम इमेज को जनरेट करने के लिए प्रॉम्प्ट टाइप करवाएंगे इससे चैट जीपीटी से। स्टोरी का जो इमेज रहेगा स्टोरी से रिलेटेड रहेगा, तो उसके लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हम एक प्रॉम्प्ट टाइप करेंगे जिससे हमको स्टोरी से रिलेटेड ये इमेज जनरेट करके दे देगा। तो यहाँ पे हमने टाइप कर दिया I want all scene image generating prompt of this story in English. इतना आपको टाइप करना है। टाइप करने के बाद यहाँ पे एरो पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस स्टोरी से रिलेटेड आपको एक प्रॉम्प्ट टाइप करके दे देगा, मतलब चार पांच इमेज का प्रॉम्प्ट आपको टाइप करके दे देगा जो आपकी स्टोरी से मैच करता होगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, इसी प्रॉम्प्ट के जरिए इमेज जनरेट कराना है जो कि आपको कॉपीराइट फ्री मिलेगा। तो यहाँ पे हम पहले इसको कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद फिर से आ जाएंगे हम नोट्स में। नोट्स में आने के बाद हम फिर से एक नया नोट्स लेंगे और उसके बाद इस पूरे प्रॉम्प्ट को यहाँ पे फिल कर देंगे। फिल करने के बाद इसका हेडिंग हम डाल देंगे इमेज प्रॉम्प्ट्स, ये हम यहाँ पे टाइप कर देते हैं। टाइप करने के बाद अब इसको हम सेव कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने सेव कर लिया इस पूरे प्रॉम्प्ट को। उसके बाद हम आ जाएंगे बैक और उसके बाद क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है, यहाँ पे सर्च बार में आपको टाइप करना है माइक्रोसॉफ्ट डिजाइनर एआई। ये आपको टाइप करने के बाद आपको क्लिक कर लेना है, सर्च कर लेना है और उसके बाद आपके सामने जो पहला लिंक आएगा इस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने इसका होम पेज आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको अपने ईमेल आईडी से इसको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ फ्री क्रेडिट मिल जाएंगे जो कि आपको डेली मिलते रहेंगे। आप डेली इससे इमेज जनरेट करा सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले अपने ईमेल आईडी से इसको लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा इमेज का, यहाँ पे इमेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा।
अब यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन का एक ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको इमेज जनरेट करने का जो प्रॉम्प्ट मिला था वो आपको यहाँ पे पेस्ट करना है। प्रॉम्प्ट को कॉपी करने के लिए हम यहाँ पे नोट्स में आ जाएंगे और यहाँ पे पहला प्रॉम्प्ट जो हमको मिल रहा है इसको हम कॉपी कर लेंगे। इस तरह से यहाँ पे पहले सेलेक्ट करके उसके बाद यहाँ पे कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद हम यहाँ पे बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद हम फिर से उसी वेबसाइट पर आएंगे और आने के बाद यहाँ पे डिस्क्रिप्शन वाले ऑप्शन पे क्लिक करके उसके बाद यहाँ पे उस प्रॉम्प्ट को पेस्ट कर लेंगे। प्रॉम्प्ट को पेस्ट करने के बाद अब आपको क्या करना है, इमेज का एक साइज देना है। अगर आप यूट्यूब के लिए वीडियो बनाना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा साइज पे और उसके बाद आपको यहाँ पे जो तीसरा वाला ऑप्शन मिल रहा है इस पे आपको क्लिक करना होगा। इस पे क्लिक करने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पे जनरेट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद थोड़ा सा आपका यहाँ पे टाइम लेगा। टाइम लेने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपके सामने कुछ इमेज यहाँ पे जनरेट करके दे देगा। अब यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे जो भी इमेज आप डाउनलोड करना चाहते हैं उसको डाउनलोड कर सकते हैं। चाहे तो आप यहाँ पे सारे इमेज को भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो डाउनलोड करने का जो प्रोसेस है वो मैं आपको बता देता हूँ कैसे आपको इसको डाउनलोड करना है। इसको डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पे इमेज पे आना है और यहाँ पे आपको एरो पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। इसी तरह से आप सारे इमेज को भी डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करके इसको डाउनलोड कर लेना है। ये वाला इमेज डाउनलोड हो जाने के बाद फिर से आपको नोट्स में आना है और उसके बाद दूसरा वाला प्रॉम्प्ट कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद फिर से आपको वेबसाइट पे आ जाना है। यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में इसको पेस्ट कर देना है और उसके बाद आपको फिर से यहाँ पे इमेज साइज तो पहले से सिलेक्ट रहेगा, आपको सिर्फ जनरेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और उसके बाद थोड़ा सा वेट करना है। वेट करने के बाद आपको दूसरे प्रॉम्प्ट के अनुसार जो भी आपने प्रॉम्प्ट यहाँ पे टाइप कराया था उसके अनुसार आपको यहाँ पे फोटो जनरेट करके दे देगा। अब उसी प्रोसेस से आपको इसको भी डाउनलोड कर लेना है। जो भी आपको इमेज अच्छा लगता है उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं, चाहे तो आप पूरा इमेज भी डाउनलोड कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैं कुछ इमेज को डाउनलोड कर लेता हूँ और उसके बाद आपको बताता हूँ कि आगे का प्रोसेस क्या है। आपको दिखाने के लिए मैंने यहाँ पे तीन प्रॉम्प्ट को कॉपी किया था और उसके बाद यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में पेस्ट करके इमेज को जनरेट कर लिया था और यहाँ पे हमने तीन इमेज को डाउनलोड कर लिया है। डाउनलोड करने के बाद आ जाना है अपने एडिटर में, चाहे जो आप एडिटर यूज़ करते हो उसको आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको बारी बारी से एक एक इमेज को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने कुछ इमेज को डाउनलोड कर लिया था, तो यहाँ पे बारी बारी आपकी स्टोरी के हिसाब से जो भी आपकी स्टोरी रहेगी उसके हिसाब से आपको एक एक करके इमेज को सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारे टाइमलाइन में ये सारे इमेज आ चुके हैं। इनको मैं प्ले करके भी आपको दिखा दूंगा। अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं तीनों इमेज आ चुके हैं। हमने यहाँ पे रेफरेंस के लिए आपको दिखाने के लिए तीन इमेज सेलेक्ट किए हैं। अगर आप वीएन यूज़ करते हैं तो आपका यहाँ पे वाटर मार्क आ जाएगा, इसको आप यहाँ से इस तरह से डिलीट कर सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे प्ले करके आपको दिखा देते हैं जो हमने इमेज को यहाँ पे इंपोर्ट किया है। हम यहाँ पे तीन इमेज आपको इंपोर्ट करके दिखा रहे हैं रेफरेंस के लिए, आपको दिखाने के लिए। अगर हम पूरा वीडियो बनाने जाएंगे तो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसलिए हमने यहाँ पे तीन इमेज को इंपोर्ट किया है। इंपोर्ट करने के बाद अब यहाँ पे स्टोरी हम ऐड करेंगे। स्टोरी ऐड करने से पहले आपको क्या करना है, ये जो इमेज का ड्यूरेशन है, जो इसका लेंथ है, वो आपको बढ़ा देना है। सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है और इस तरह से आपको इसका लेंथ बढ़ा देना है। इसी तरह से आपको तीनों इमेज का लेंथ बढ़ा देना है। इस पर सिंपली आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद लास्ट पॉइंट पर इस तरह से पकड़ के आपको बढ़ा देना है। तो यहाँ पे दो इमेज का हमने लेंथ बढ़ा दिया, तीसरे वाले को हम सेलेक्ट कर लेते हैं और उसके बाद इसका भी लेंथ हम बढ़ा देते हैं। बढ़ाने के बाद अब आपको क्या करना है, स्टार्टिंग पे लेके आना है इस तरह से।
यहाँ पे आपको स्टार्टिंग पे लेके आ जाना है। उसके बाद आपको यहाँ पे स्टोरी को लेके आना है। तो स्टोरी को लाने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले हम यहाँ से बैक जाएंगे। बैक जाने के बाद हम यहाँ पे नोट्स वाले एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद जो स्टोरी हमने यहाँ पे सेव करके रखा है उसका हम स्क्रीनशॉट ले लेंगे। तो हमको यहाँ पे क्या करना है, इसका स्क्रीनशॉट लेना है इस तरह से। पहले यहाँ पे इस तरह से आपको सेट करना है। सेट करने के बाद इसका स्क्रीनशॉट ले लेना है। अब ये स्क्रीनशॉट हमने ले लिया है। अब यहाँ से हम बैक चले जाएंगे। बैक जाने के बाद हम अपने एडिटर को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद हम यहाँ पे पीआईपी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे और उसके बाद यहाँ पे वीडियो और फोटो वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद जो हमने स्क्रीनशॉट लिया था इसको हम सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद इसको पूरे स्क्रीन पर, मतलब पूरे टाइमलाइन पे हम यहाँ पे इस तरह से जूम कर लेंगे ताकि हमको पढ़ने में इसको आसानी हो। तो हम यहाँ पे इस तरह से जूम कर लेंगे। जूम करने के बाद अब यहाँ पे इसको हम रीड करेंगे वॉइस ओवर करने के लिए। अभी ये पूरे टाइमलाइन में नहीं है तो उसको पूरे टाइमलाइन में करने के लिए हमको क्या करना है, यहाँ पे हमको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है साइड में और उसके बाद यहाँ पे जो हमने पीआईपी वाला ऑप्शन लिया था इस पर हम क्लिक करेंगे लास्ट पे और वीडियो एंड पे क्लिक कर लेंगे। अब ये पूरे वीडियो में हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये पूरे वीडियो में आ चुका है। यहाँ से आपको क्या करना है, पूरे वीडियो में ऐसा कर देना है। करने के बाद आपको फिर से स्टार्ट पे जाना है। स्टार्ट पे जाने के बाद अब यहाँ पे हम वॉइस ओवर करेंगे। खुद वॉइस ओवर करने का दोस्तों फायदा ये है कि आपको किसी भी एआई का सहारा नहीं लेना पड़ेगा, जिससे आपका चैनल भी मोनेटाइज हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे रिकॉर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और अगर आप पहली बार इसको यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको परमिशन देना होगा। परमिशन देने के बाद अब आपको क्या करना है, इसको रीड करना है। तो रीड करने से पहले दोस्तों आपको क्या करना है, जो भी आपने यहाँ पे कहानी इंपोर्ट किया है, जो अभी आपने स्टोरी यहाँ पे जनरेट किया है, उसको आपको सिर्फ पढ़ना है। तो पढ़ने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा और उसके बाद रीड करना है। अब यहाँ पे मैंने क्लिक कर लिया, इसको रीड करके मैं आपको बता देता हूँ। वह एक ठंडी अंधेरी रात थी। गांव के चारों ओर जंगल का विस्तार था, जहां हर किसी ने अनजानी आवाज़ों और अदृश्य प्राणियों की कहानी सुनी थी। ऐसा माना जाता था कि उस जंगल में भूत प्रेतों का बसेरा है, परंतु बहुत समय से किसी ने कोई घटना ना सुनी थी, इसलिए लोग उन कहानियों को अब अफवाह मानते थे। तो इस तरह से आपको एक एक पैराग्राफ का वॉइस ओवर कर लेना है। वॉइस ओवर करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको राइट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे मैंने एक पैराग्राफ का वॉइस ओवर करके आपको दिखा दिया है। इसी तरह से आपको हर पैराग्राफ का वॉइस ओवर अलग-अलग करना है ताकि कोई प्रॉब्लम ना आए। अगर प्रॉब्लम आ भी गया है तो छोटे से हिस्से में आएगा, आप उसको डिलीट कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक पैराग्राफ का वॉइस ओवर आपको करके दिखा दिया, तो हम दूसरा वाला भी कर लेते हैं। करने के लिए यहाँ पे रिकॉर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको वॉइस ओवर करना है। तो यहाँ पे हमने क्लिक कर लिया है। अविनाश एक युवा पत्रकार था जो गांव की पुरानी परंपराओं और लोक कथाओं पर लेख लिखने के लिए वहां आया था। गांव के बुजुर्गों ने उसे जंगल के अंदर न जाने की सलाह दी थी। तो यहाँ पे हमने दो पैराग्राफ का वॉइस ओवर आपको करके दिखा दिया है। वॉइस ओवर करने के बाद अब आपको यहाँ पे राइट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद अब आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे म्यूजिक को ऐड कर देना है, जो कि मैं आपको Telegram चैनल पर दे दूंगा, वहाँ से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ पे जाके इस वाले बैकग्राउंड को डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद अपने वीडियो में यूज़ कर सकते हैं, इससे आपको कोई कॉपीराइट नहीं आएगा।
तो ये वाला बैकग्राउंड हमने यहाँ पे यूज़ करना, तो हम यहाँ पे यूज़ वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे राइट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके उस स्टोरी का लेयर हम डिलीट कर देंगे जो हमने यहाँ पे रेफरेंस के लिए लिया था। तो यहाँ पे आपको क्लिक करके डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, वो यहाँ से डिलीट हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको थोड़ा सा इफेक्ट वगैरह डालना है, तभी आपका वीडियो अच्छा लगेगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, इस इमेज को थोड़ा सा हिलाना है। तो उसके लिए आपको यहाँ पे की फ्रेम का यूज़ करना होगा। इस तरह से आपको की फ्रेम ऐड करना है, बीच बीच में आपको थोड़ा सा फोटो को जूम करना है और जूम आउट करना है। यहाँ पे मैं जैसे करके आपको दिखा रहा हूँ, सेम इसी तरह से आपको फॉलो करना है और फॉलो करने के बाद अपने वीडियो में अप्लाई करना है। तो यहाँ पे जैसे मैं आपको करके दिखा रहा हूँ इसी तरह से आपको बिल्कुल करना है। थोड़ा सा आपको जूम करना है, जूम करने के बाद थोड़ा आगे पीछे करना है, लेयर को आगे बढ़ाना है और उसके बाद फिर से आपको की फ्रेम को ऐड करना है। इसी तरह से आपको करना है और हर एक क्लिप पे आपको करना है, ठीक है। इसी तरह से आपको दूसरे वाले लेयर पे भी क्लिक करना है। यहाँ पे मैंने एक आदमी का लेयर ऐड किया है जो कि मैंने आपको वीडियो में नहीं बताया, लेकिन इसका मैं आपको रेफरेंस दे दूंगा, Telegram चैनल पे जाके डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस तरह से आपको क्या करना है, हर एक लेयर को इस तरह से जूम करना है, थोड़ा सा इफेक्ट डालना है ताकि आपका वीडियो अट्रैक्टिव लगने लगे, देखने में अच्छा लगने लगे। इसी तरह से हर लेयर के साथ आपको करना है। ये कर लेने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको थोड़ा सा ट्रांजिशन वगैरह लगा देना है। ट्रांजिशन लगाने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको लेयर पे क्लिक करना है, इस तरह से आगे लेके आना है और जहाँ पे हमारा जॉइंट होता है दूसरा क्लिप, वहाँ पे ले जाके इस तरह से क्लिक कर लेना है। जो यहाँ पे प्लस वाला निशान है इस पे आपको क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे ट्रांजिशन आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे आप जो भी ट्रांजिशन वगैरह ऐड करना चाहते हैं सिंपली आपको उस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपके वीडियो में ऐड हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं आपको एक एक करके दिखा दे रहा हूँ कि हमारे पास कितने ट्रांजिशन वगैरह अवेलेबल है, जो कि मैं वी में आपको करके दिखा रहा हूँ। अगर आप किसी दूसरे एडिटर को यूज़ करते हैं तो आपको अलग तरह के ट्रांजिशन वगैरह मिल जाएंगे। इसी तरह से आपको क्या करना है, अप्लाई टू ऑल पे क्लिक कर देना है। ट्रांजिशन ऐड करने के बाद अब यहाँ पे आपका वीडियो पूरी तरीके से बन के रेडी हो चुका है। अब इसको आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं और अपने चैनल पर अपलोड भी कर सकते हैं। तो एक्सपोर्ट करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ ऊपर के साइड में आपको एक्सपोर्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे एक्सपोर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इस फाइल को सेव कर लेना है। एक्सपोर्ट पे क्लिक करने के बाद अब आपका ये वाला फाइल आपके गैलरी में सेव हो जाएगा। इसको आप अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको प्ले करके इस वीडियो को दिखा देता हूँ। वह एक ठंडी अंधेरी रात थी। गांव के चारों ओर जंगल का विस्तार था, जहां हर किसी ने अनजानी आवाज़ों और अदृश्य प्राणियों की कहानी सुनी थी। ऐसा माना जाता था कि उस जंगल में भूत प्रेतों का बसेरा है, परंतु बहुत समय से किसी ने कोई घटना ना सुनी थी, इसलिए लोग उन कहानियों को अब अफवाह मानते थे। अविनाश एक युवा पत्रकार था जो गांव की पुरानी परंपराओं और लोक कथाओं पर लेख लिखने के लिए वहां आया था। गांव के बुजुर्गों ने उसे जंगल के अंदर न जाने की सलाह दी थी। तो यार उम्मीद है आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और दोस्तों कमेंट करके बताइएगा कि आपको अगला वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए। तो दोस्तों मिलते हैं इस चैनल के अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।